तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पूजा है। आज की जो सच्ची घटना आपको सुनाने वाली हूँ वो है मार्च 2022 की। ये बिहार की कहानी है। बिहार का एक ज़िला है पश्चिम चंपारण, जहाँ की ये कहानी है। इस कहानी में एक लड़की है जिसे अपने ही भाई से प्यार हो जाता है। और प्यार किस हालतों में होता है, क्योंकि ये एक विधवा थी। जरा साल बहुत सारी हमारे सामाजिक रूप से भाई बहनों को लेकर के कई बार कई सारी लक्ष्मण रेखाएं भी निश्चित की गई हैं, जिसको लांघना किसी भी सभ्य समाज में एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। लेकिन आज की जो घटना है वो हमें सोचने पे मजबूर कर देती है। इस घटना के बाद जो निर्णय पंचायत का होता है या फिर जो निर्णय कानूनी रूप से लिया जाता है वो अपने आप में ही काफ़ी अजीब है, सुन करके भी आपको सोचने पे मजबूर कर देगी। तो आइए कहानी की शुरुआत करते हैं। आदाब, नमस्ते एंड सत श्री अकाल दोस्तों। आज की जो घटना है ये 2022 की है, मार्च के पहले सप्ताह की है। बिहार में पश्चिम चंपारण नाम का एक जगह है जहाँ पे बेतिया ज़िला है, जिसके अंदर एक मोहल्ला लगता है जिसका नाम है बानू छपर। यहीं की ये लड़की है जिसका पति लगभग एक साल पहले नाव पे कहीं से कहीं पे जा रहा था, क्योंकि गंगा नदी यहाँ पे है बिहार में, तो कहीं पे नाव से जा रहा था, नाव पलट जाती है और उसका पति जो है गंगा जी में विलीन हो जाता है और उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद ये लड़की विधवा हो चुकी थी। विधवा होने के बाद इसको मायके भेज दिया जाता है। जब ये मायके जाती है तो मेहमानों का और रिश्तेदारों का मिलने का तांता इसके घर पे लगा रहता है। हर बार कोई ना कोई नया रिश्तेदार आता और इस लड़की को समझाता कि अपने जीवन को संवारो, आगे बढ़ो और जो हो गई बात उसको भूल जाओ। लेकिन ये लड़की कभी भी शादी वगैरह करने को मानती नहीं थी। लोग ये भी कहते थे कि बेटा शादी वगैरह कर लो, दूसरी शादी कर लोगी तो तुम्हारा मन ठीक रहेगा और फिर पुरानी बातों को भूल जाओ, तुम्हारे भाग्य में यही लिखा था। तमाम ऐसी बातें रिश्तेदार उसको समझाना शुरू कर देते हैं। लेकिन एक दिन होता ये है कि मार्च 2022 के पहले सप्ताह की ये घटना है, तो एक दिन उसके पिताजी घर आते हैं, मेहमान सारे चले गए थे। कुछ दिन हो चुका था इसके पति के मृत्यु को, लगभग एक साल, और जब वो घर वापस आते हैं तो अपनी ही बेटी को कुछ ऐसी परिस्थिति में देख लेते हैं अपने ही मौसेरे भाई के साथ कि उनके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाती है। जब वो इस परिस्थिति में अपनी बेटी को देखते हैं, फिर जा कर के उससे पूछना शुरू करते हैं कि ये तुम्हारा मौसी का लड़का है और तुम इसके साथ क्या कर रही हो, ये हमारे सभ्य समाज में बिल्कुल स्वीकार नहीं किया जाएगा।
तुम ये कब से कर रही हो? तो बेटी बताना शुरू करती है कि पिताजी, जो ये मेरा भाई लगता है मौसेरा, ये मुझे बहुत ही अच्छे से समझता है और मुझसे बहुत प्यार करता है, मैं भी इससे बहुत प्यार करती हूँ और मैं बालिग हूँ और मैं इसी के साथ रहना चाहती हूँ। पिताजी उसके बाद तमाम कोशिश करते हैं उसको समझाने की, उसको पुचकारने की, उसको ठीक तरह से रास्ता दिखाने की, और उस मौसेरे भाई को भी ये सारी चीज़ें समझाई जाती है कि भाई बहनों में ऐसा पति पत्नी का रिश्ता नहीं बनता है, ये तुम्हारे आने वाले भविष्य के लिए अच्छा नहीं है। लेकिन दोनों ही बच्चे बिल्कुल ना समझते, समझने के लिए बिल्कुल तैयार ही नहीं थे। अब जब पिताजी थक हार जाते हैं समझा समझा कर, तो ये मामला गांव के प्रधान के पास चला जाता है और गांव में जो पंचायत होती है वो लग जाती है। पंचायत के सभा में इन दोनों को ही बुलाया जाता है और जब ये दोनों ही अपने निश्चय पे जो निर्णय ले चुके थे उस पे अडिग थे, तब फैसला लिया जाता है पंचायत के द्वारा कि इन दोनों का ही सर मुंडवा दिया जाए और इन्हें जूतों की माला पहना करके पूरे गांव में घुमाया जाए, क्योंकि भाई बहनों के रिश्तों को इन्होंने कलंकित किया है और ये हमारे सभ्य समाज में बिल्कुल भी स्वीकारा नहीं जाएगा, इसकी सज़ा इनको ज़रूर मिलनी चाहिए। लेकिन ये दोनों ही बच्चे पढ़े लिखे थे, इस वजह से जब ये मामला इतना ज़्यादा सुर्खियों में आता है और इतना ज़्यादा जो ये भयावह था इनका निर्णय, जो यहाँ के पंचायत थे, तब नज़दीकी जो थाना होता है, यहाँ के थाना प्रभारी तक बात पहुँच जाती है। थाना प्रभारी संजीव कुमार जी जो थे वो तुरंत आनन फानन में मौके पे आ जाते हैं। जब ये मौके पे आते हैं तब उसके बाद जब यहाँ के दृश्य देखते हैं कि काफ़ी आक्रोशित लोग हैं, गांव के लोगों में, पंचायत में काफ़ी ज़्यादा गुस्से का माहौल है, तब इस गुस्से को शांत कराने की वो कोशिश करते हैं और इस केस को अपने संज्ञान में तुरंत ले लेते हैं। दरअसल उनका सबसे ज़्यादा मेन जो फोकस था वो यहाँ पे किसी भी तरह की अनहोनी को ना होने देने के लिए था। तो तुरंत ही दोनों ही बच्चों को कस्टडी में ले लेते हैं और तुरंत अपने साथ लेकर के जाते हैं। उसके बाद इनसे वो बातें करते हैं। जब दोनों ही बच्चे अपनी अपनी बातें रखते हैं कि हम बालिग हैं और हमारे ये व्यक्तिगत फैसला है, आप चाहें तो हम गांव भी छोड़ करके चले जाएंगे। उसके बाद जो यहाँ के थाना प्रभारी थे वो लोगों को समझाने शुरू करते हैं कि दोनों ही बच्चे बालिग हैं और हमारे कानून में ये मान्यता है, हमारा कानून ये ऑर्डर पास करता है कि जो बालिग हैं वो अपने फैसले खुद ले सकते हैं, उन्हें जिनके साथ अच्छा लगता है वो उनके साथ रह सकते हैं। और ज़रूर इन बच्चों ने यहाँ की लक्ष्मण रेखा जो एक भाई बहन की होती है, इस गांव की मर्यादा होती है, इसको तार तार ज़रूर किया है, लेकिन आप इन्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं। हाँ, आप ज़रूर केस कर सकते हैं, या बच्चे केस लड़ेंगे, उसके बाद जो निर्णय होगा न्यायपालिका का वही होगा सर्वोत्तम, लेकिन आपको कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए।
इसके बाद ये मामला प्रकरण में आता है। लेकिन दोस्तों, इस घटना से एक चीज़, एक मैसेज ज़रूर मिलता है समाज को कि कई बार अगर आप सही तरह से निर्णय या फिर सही तरह से मार्गदर्शन अपने बच्चों का नहीं कर पाएंगे, समय पे ही, शुरुआती में ही उनके भावनाओं को या उनके जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं उसको भांप नहीं पाएंगे, तो कई बार बच्चे नासमझी में बहुत बड़े-बड़े निर्णय ले लेते हैं, जो हमारे इंडियन सभ्यता, इंडियन कल्चर में बिल्कुल भी स्वीकारा नहीं जाता है। एक भाई बहन का रिश्ता बहुत पवित्र होता है। भाई अपनी बहन की रक्षा जरूर करता है, लेकिन उसका पति बन करके उसकी, उसके साथ रहना ये बिल्कुल भी सभ्य समाज में नहीं होना चाहिए और हिंदू रीति रिवाज में ये बिल्कुल भी स्वीकारा भी नहीं जाता है। तो उम्मीद करती हूँ कि इस कहानी को सुनाने से आपके भावनाओं को कोई भी ठेस नहीं पहुँचा होगा। बस मैं आपको जागरूक करना चाहती थी कि अगर ऐसी कोई भी आप गतिविधि अपने घर में या अपने आस पड़ोस रिश्तेदारी में भी देखते हैं तो समय पे उस बच्चे को सचेत करना, आने वाले भविष्य के लिए उनको समझाना कि ये कितना भयावह हो सकता है, क्योंकि कोई भी ऐसी चीज़ों को एक्सेप्ट तो करता नहीं है। बहुत सारी चुनौतियाँ, चैलेंजेस आपकी लाइफ में आ सकती हैं और इतनी ज़्यादा स्ट्रगल कि परिवार भी उसके लिए फिर आपको किसी भी तरह की मदद ना करे और अकेले ज़िंदगी जी नहीं जाती है। तो जो आपके लिए सही है, जो निर्णय, जो सामाजिक रूप से बहुत सारे कानून बनाए गए हैं वो बहुत सही होते हैं और कहीं ना कहीं इसमें मैं बहुत स्ट्रांगली बिलीव भी करती हूँ। तो आज की घटना, आज की कहानी आपको कैसी लगी, आपकी कोई भी सुझाव है कहानियों को लेकर के तो मुझे ज़रूर साझा करिएगा कमेंट में, और साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कहानी पसंद आती है मेरी सुनाई हुई तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों। कहानी सुनते तो ज़रूर है लेकिन सब्सक्राइब लाइक में बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हैं, तो उम्मीद करती हूँ कि आज से कंजूसी आप बिल्कुल भी नहीं करोगे, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करना भी फ्री ऑफ कॉस्ट है और लाइक करना भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये मुझे मोटिवेट करता है कि डेली मैं कोई ना कोई कहानी आपके समक्ष प्रस्तुत कर सकूँ। तो मैं मिलती हूँ फिर अगली कहानी के साथ। अपना पूरा ख्याल रखिए, अपने परिवार को पूरा स्वस्थ और सुरक्षित रखने की कोशिश करें। धन्यवाद दोस्तों।